हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
नमस्कार, श्री कृष्णा श्री राधे, बहुत स्वागत है आप सबका पटना से। देख रहे हैं ज्योतिष दिशा सत्य की राह अपने एस्ट्रो फ्रेंड के साथ। और आज का विषय, क्या बम ब्लास्ट करेगा, आज किस विषय पर प्रकाश पड़ेगा, ये आपके एस्ट्रो फ्रेंड के द्वारा अभी आप तक पहुंचने वाला है। हमारे जीवन में किसी के मन को ना पढ़ पाने की कला के कारण, पढ़ पाने की कला अलग हो गई, अगर आप किसी के मन के भाव को नहीं पकड़ पा रहे हैं तो उसके कारण आप बहुत से रिश्ते खो देते हैं। आपको पता ही नहीं चल पा रहा कि आपकी माँ को क्या चाहिए, वो क्या चाहती हैं आपसे, उनके मन में आपके लिए क्या है। आपको पता ही नहीं चल पा रहा कि आपके पिता के मन में आपके लिए क्या है, भाई के मन में बहन के लिए, बहन के मन में भाई के लिए क्या है, पति पत्नी के मन में क्या चल रहा है। एक दूसरे को समझ पाने में आप लोग सालों लगा देते हैं, लेकिन अकल पर एक पत्थर सा पड़ा रहता है और आप समझ नहीं पाते हैं कि सामने वाला क्या चाह रहा है, जिसके कारण आप अपनी समझ से कुछ समझते हैं और उस समझ पर आप काम करते हैं जो कि गलत साबित हो जाता है और आप फेल हो जाते हैं। आप पूरी तरह से वहां पर फेल हो जाते हैं और आप की समझ से वो चीज़ें बाहर हो जाती हैं। आज मन की बात जानने वाला ब्रह्मास्त्र आपका वेट करेगा। एक ऐसा प्रयोग मैं बताने वाला हूं जो कि वाकई अपने आप में विलक्षण होगा और आपकी कल्पना से परे होगा। थोड़ी ही देर ब्रह्मास्त्र के लिए हम आप तक ब्रह्मास्त्र पहुंचाने वाले हैं, लेकिन पहले जान लेते हैं आज का पंचांग।
ज्येष्ठ माह कृष्ण पक्ष द्वादशी तिथि, चंद्रमा मेष राशि में ही है आज रात तक। नक्षत्र आज का भरणी रहेगा। भरणी नक्षत्र का स्वामी शुक्र है, तो आज की महादशा का नाथ शुक्र होगा। योग आज है अतिगंड, तदनुसार दिनांक 11 जून दिन सोमवार। राहु काल सुबह सात बजकर तीस मिनट से लेकर के नौ बजे तक रहेगा। राहु काल एक अशुभ समय होता है, इसमें आपको कोई भी नए और शुभ काम की शुरुआत नहीं करनी चाहिए, अन्यथा आपके काम बिगड़ जाते हैं। और गुलिक काल का समय रहेगा दोपहर एक बजकर तीस मिनट से लेकर के तीन बजे तक। गुलिक काल एक ऐसा समय होता है जिसमें आप कोई भी नया और शुभ काम भी शुरू कर सकते हैं, काम आपके बनते चले जाते हैं। तो ये सारी स्थितियां पंचांग की रही। मन की बात को जानने वाला, बताने वाला एक ब्रह्मास्त्र आप तक बस थोड़ी ही देर में आपके एस्ट्रो फ्रेंड के द्वारा पहुंचेगा। लेकिन अभी वक्त हुआ है ये जानने का कि आज का पूरा दिन आप सबका कैसा बीतने वाला है। एक नए सप्ताह का आरंभ हुआ है और इस सप्ताह में ग्रहों की हाल, ग्रहों का चाल, क्या करेंगे धमाल, आइए जानते हैं। सूर्य मिथुन राशि में बुध का प्रवेश, माफ कीजिएगा, सूर्य वृषभ राशि में बुध का प्रवेश मिथुन में हो चुका है। शुक्र राहु कर्क राशि में, जिस पर हमने वीडियो डाला हुआ है कि शुक्र राहु की युति क्या असर करेगी, लड़कियां लड़के कैसे संभलें। बृहस्पति तुला राशि में, ये पते की बात है, ये खास बात है। शनि धनु में, मकर राशि में केतु बैठा है मंगल के साथ, चंद्रमा मेष में, भरणी नक्षत्र में आज का सूर्योदय शुक्र की महादशा में। आइए बताते हैं प्रत्येक राशि वालों के लिए कि आपका पूरा दिन कैसा बीतेगा, सप्ताह का पहला दिन क्या कुछ करेगा। मेष राशि, चंद्रमा आपकी राशि में होने के कारण आज नए अवसर प्रदान करेगा। आज नए मौके आपको मिलेंगे, जिन मौकों पर अमल करके आप आने वाले सप्ताह या महीना या वर्ष को तय कर लेंगे। मतलब ये कि यदि आपकी राशि आज मेष है, मतलब मेष है आज क्या है, आपकी राशि अगर मेष है, एरीज, मून साइन, चंद्र राशि, तो ऐसी स्थिति में आज का दिन आपके लिए ऐतिहासिक है। कुछ बहुत बड़ा आप आज निर्णय लेंगे जो आपके आने वाले कल के लिए माइलस्टोन बनेगा, आपको कई क्षेत्रों में शुभता प्रदान करेगा। स्वास्थ्य में आपके लाभ मिलेगा। पैतृक संपत्ति के विवाद से आप बाहर निकलेंगे। धन की स्थिति आपकी बहुत अच्छी रहेगी। किसी मित्र के साथ के कारण खास तौर पर बहुत बड़ी समस्या से बाहर निकल आएंगे। रुकावटें दूर होंगी, प्रसिद्धि आपको जरूर मिलेगी। ऑरेंज कलर शुभ, पचास प्रतिशत का भाग्य है। वृषभ राशि, सप्ताह का शुभारंभ आपके लिए सूर्य की चमक से हो रहा है और आपकी राशि दो सौम्य ग्रहों के मध्य में है, तो ये सप्ताह आपके लिए बहुत खास जाने वाला है। इस सप्ताह कुछ आप इतना बेहतरीन करेंगे कि जिसके लिए आपने कभी सोचा ही नहीं था। स्पेशली आपके शरीर के द्वारा जो उपलब्धियां होनी हैं, जिसमें आपका फिजिकल इन्वॉल्वमेंट रहेगा, वो काम जरूर बन जाएगा। आपकी पत्नी को आप पर या आपके पति को आप पर गर्व महसूस होगा। संतान के दायित्वों की पूर्ति करने में आप सक्षम रहेंगे। किसी रुके काम के कारण मन थोड़ा सा विचलित हो सकता है। रुपए पैसे के लेन देन में भी सावधानी आपको बरतनी होगी, अन्यथा मुश्किलें आ सकती हैं। माता-पिता के साथ एक अच्छे वक्त की तरफ आप आगे बढ़ेंगे। शुभ रंग हरा, भाग्य प्रतिशत छप्पन। मिथुन राशि, बुध का प्रवेश हुआ है। आपकी राशि का स्वामी आपकी राशि में आया है। एक अलग तरह का चेहरा आज दिखने लगेगा मित्रों को। लोग पूछने लगेंगे, क्या बात है भाई, बड़े खुश नजर आ रहे हैं आप तो। जब अपने घर का प्लेनेट होता है तो राजा फील करता है ना। रुके धन की प्राप्ति, किसी से कुछ काम निकलवाना है तो वो आप निकलवा सकते हैं। बीमारियों से मुक्ति अपने आप हो जाएगी। नए वाहन की प्राप्ति या अचल संपत्ति के लिए भी आप विचार कर सकते हैं। अगर आपकी राशि मिथुन है तो आज कला और मनोरंजन में आपको नया कॉन्ट्रैक्ट मिल सकता है। मीडिया से जुड़े, एंकरिंग से जुड़े लोगों के लिए भी आज दिन बेहद खास रहेगा। शुभ रंग सफेद, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। कर्क राशि, अच्छा समय कहा जा सकता है। किसी बहुत बड़ी समस्या से आप बाहर निकलेंगे। आज किसी मित्र का साथ आपके साथ जुड़ जाएगा। दोपहर बारह से लेकर के ढाई बजे तक ढाई घंटे का समय आपके लिए अच्छा नहीं है। कोई अप्रिय समाचार आपको अंदर तक हिला सकता है। आज किसी पर भी भरोसा मत कर लीजिएगा और ख़ास तौर पर वाहन चलाते समय सावधान रहिएगा। अगर आप लेफ्टी हैं तो उल्टे पांव में चोट चपेट की संभावना है। अगर दाहिने हाथ से काम करते हैं तो आपके दाहिने अंग पर चोट चपेट की संभावना है। गुलाबी रंग शुभ है, अड़सठ प्रतिशत का भाग्य है। सिंह राशि, आज सिंह राशि वालों के लिए संतान के दायित्व की पूर्ति के संकेत हैं।
आज स्वास्थ्य में आपके अच्छा सुधार होगा, मन प्रसन्नचित रहेगा, मन प्रफुल्लित रहेगा। संपत्ति के विवाद से बाहर आएंगे। कानूनी मसलों पर आज आपकी राय मान ली जाएगी। आज भाई बहन स्नेह बढ़ा सकते हैं। कोई बहुत बड़ा पुराना लंबित बड़ा काम आज पूरा हो सकता है। सिंह राशि वालों के लिए अपने आप पर आज फोकस करने का दिन है। क्रोध पता ही है आपके लिए हमेशा घातक रहा है। बादामी रंग शुभ, सत्तावन प्रतिशत का भाग्य भी है। कन्या राशि, जो सोचा था कल आज से ले लीजिएगा, आज आपका है। वाहन चलाते समय बहुत सतर्क और सावधान रहिएगा। कन्या राशि वालों के लिए आज का दिन किसी मित्र से धोखा खाने का है। नए व्यापार के लिए आज का दिन ठीक नहीं है। बड़े डिसीजन भी आप कल पर टालें तो बेहतर रहेगा। अपने मन की बात अगर किसी से आपने साझा किया तो पछताए पछताएंगे नहीं। स्वास्थ्य पर ध्यान दीजिएगा, बाहर का भोजन अवॉइड करिएगा। चंद्रमा आपके अष्टम में है, बिल्कुल भी आपके लिए ठीक समय नहीं है। काला रंग शुभ, छप्पन प्रतिशत का भाग्य है। तुला राशि, स्थानांतर परिवर्तन का आज दिन आ गया है, जगह बदल सकते हैं। बड़ी समस्या से मुक्त होने का दिन है। आज तुला राशि वालों के लिए अपना बोझा किसी दोस्त पर अगर उतारेंगे तो पकड़े नहीं जाएंगे और काम भी बन जाएगा। दोस्त जरूरी जो होते हैं। तुला राशि वालों के लिए आज शिक्षा में बहुत मन लगाने का दिन है। मन बहुत चंचल होगा, बहुत भागेगा, इधर उधर जाएगा। देख लीजिएगा, शाम तक किसी से मिलजुल कर लीजिएगा। वैसे फोकस करें अपनी शिक्षा पर। तुला राशि वालों के लिए संपत्ति के विवाद से आज बचने का भी दिन है। कोई दोस्त आज आपको धोखा भी दे सकता है, तो कोशिश करें विवाद ना होने पाए। बाहर का खाना अवॉइड करिएगा, स्वास्थ्य पे ध्यान दीजिएगा, पैसा ज़्यादा खर्च ना हो उसके लिए प्रयास करिएगा। भूरा रंग शुभ है, ब्राउन कलर, और बावन प्रतिशत का भाग्य है। वृश्चिक राशि, नया कॉन्ट्रैक्ट आज मिल सकता है। नए संपत्ति का आज क्रय विक्रय कर सकते हैं, मतलब बेच भी सकते हैं, खरीद भी सकते हैं। प्रेम संबंधों के मामले में आज का दिन ठीक नहीं है। आज उठापटक ज़्यादा होगा, प्रेमी प्रेमिका में मनमुटाव हो सकता है। आज दवाओं पे कुछ खर्च होगा और परिवार पर आज चिल्लाना पड़ सकता है। संतान को लेकर के आज चिंतित रहेंगे। दोस्ती में कुछ मामला ठीक ठाक दिखाई दे रहा है। शादी आज टूट जाएगी। किसी बड़ी समस्या से बाहर निकलने में आज कोई महिला मददगार साबित होगी।
वृश्चिक के लिए नीला रंग शुभ है, उनसठ प्रतिशत का भाग्य है। धनु राशि, चलते व्यापार में कुछ रुकावट आ सकती है। पैतृक संपत्ति के विवाद उलझ सकते हैं। आज वाहन से चोट चपेट या दुर्घटना की संभावनाएं हैं। धनु राशि वालों के लिए कल के निमित्त आज अपनी गाढ़ी कमाई को रोक कर रखिएगा। किसी बहुत बड़े प्रोपोगंडा में आप फंसाए जा सकते हैं, सावधान रहें। खासतौर पे धनु राशि के जो सरकारी कर्मचारी आदि हैं वो सब। घर में नया मेहमान आ सकता है, शादी के लिए कोई प्रस्ताव आ सकता है। खास तौर पर अगर लड़की है धनु राशि की तो कन्फर्म है। हंसते हंसते दिन बीतेगा। हम जैसा कोई दोस्त आज बहुत याद भी आएगा। बैंगनी कलर शुभ, छप्पन प्रतिशत का भाग्य है। मकर राशि, मन की चंचलता को अपने काबू में रखिएगा। आज यह भी कर लें, यह भी कर लें, यह भी कर लें, यह भी कर लें, तरह से सोच सोच करके कुछ स्थितियां गड़बड़ हो सकती हैं। तो ऐसा कुछ भी ना करिएगा जिसकी वजह से कोई ऐसी परिस्थिति आए जो आपके लिए घातक सिद्ध हो। मकर राशि वालों के लिए बड़बोलेपन से बचना होगा। अपने मन की बातों को साझा नहीं करना है। मकर राशि के सरकारी लोग जो सरकारी बाबू हैं, कर्मचारी हैं, वो आज खुश हो जाएं। आज उनको इंक्रीमेंट मिल सकता है, मतलब जो भी हो उनके काम की सराहना हो सकती है, उनको कार्य क्षेत्र में आज इनाम मिल, मिल सकता है। मकर राशि के लोगों के लिए विदेश से संबंधित भी आज कुछ गुड न्यूज़ मिल जाएगा। क्या सोचे थे, नहीं बताएंगे? निगाह से कुछ जा ही नहीं सकता जब कुंडली खुली होती है। केसरिया रंग शुभ है, चौवन प्रतिशत का भाग्य है। कुंभ राशि, बाहर घूमने टहलने का कार्यक्रम बन सकता है। बच्चों के साथ मेलजोल बढ़ाने का कार्यक्रम बढ़ सकता है। आज कुंभ राशि वालों के लिए नया वाहन लेने का कार्यक्रम बन सकता है। आज कोई पुराना मित्र आपके बेहद करीब आ जाएगा एक बार फिर से। शिक्षा में मन लगेगा। कुंभ राशि वालों के लिए आज गुस्से पर काबू रखने का दिन है। जो पहले से सोचा था कि आज यह होगा वो वाकई वाकई होगा। कुंभ राशि वालों के लिए एक और सख्त हिदायत है, आज वाहन अपना किसी को उधार मत दीजिएगा। जी हाँ, कुंभ राशि के लिए धन से संबंधित हर परिस्थिति एक मजबूत परिस्थिति साबित होगी। रुके धन की प्राप्ति भी हो रही है और हर प्रकार से शुभ हो जाएगा सब कुछ। लाल रंग शुभ, छियासठ प्रतिशत का भाग्य है। मीन राशि, जो संपत्ति विवाद था कल तक आज सुलझा लीजिएगा। आउट ऑफ कोर्ट सुलझाइएगा, वकील साहब हाथ मलेंगे भैया, खुद से कर लेंगे आप, आप सक्षम हैं। आज मीन राशि वालों के अंदर का विवेक जागृत होगा।
वाहन का लाभ भी आज प्राप्त हो रहा है और शादी आज फिक्स हो जाएगी। पेट की दिक्कत परेशान करेगी। दोपहर तीन बजे के बाद कुछ ओमेट वगैरह की शिकायत हो सकती है। बड़े निर्णय टाल दीजिएगा। रुपए के लेन देन में आज सावधान रहिएगा। उधार देने से बचने की आवश्यकता है। मीन राशि वालों के लिए आज प्रेम संबंधों के मामले में भी थोड़ा सा अपने आप को मजबूत रखिएगा। किसी से भी कैसे प्यार हो जाएगा, है कि नहीं। शुभ रंग आपके लिए पीला, भाग्य प्रतिशत बासठ, सिक्सटी टू। तो बढ़ते हैं आगे और बस थोड़ी देर में बताएंगे कि कैसे किसी के मन की बात को हम समझ लें, पकड़ लें, जांच लें, जान लें। जी हाँ, सारी जानकारियां एक साथ ब्रह्मास्त्र में। लेकिन पहले ये जानिए आज का भाग्याक्षर। मेष ल अक्षर, वृषभ म, मिथुन न अक्षर, कर्क दा, सिंह राशि प अक्षर, कन्या ऋषि वाला री, तुला के लिए थ अक्षर है और वृश्चिक के लिए छ, धनु फ अक्षर, मकर ज्ञानी वाला ज्ञा, कुंभ छोटी ई अक्षर और मीन शा। ये आपका अपना भाग्याक्षर। सादे चौकोर कागज पर लाल रंग की इंक से लिखना है और 24 घंटे के लिए अपनी पॉकेट में रख देना है। 24 घंटे। कल जब हम इसी समय इसी चैनल पर दूसरा वाला भाग्याक्षर देंगे तो पहले वाले को दो भागों में करिए और भैया कहीं पेड़ ओड़ के नीचे जाके प्रणाम कर लीजिए कि जय हो प्रभु अक्षर देव, आपने हमें इतना मान सम्मान प्यार सुरक्षा दिया, हम आपके प्रति कृतज्ञता ज्ञापित करते हैं। चलिए बढ़ते हैं आगे और जानते हैं अब आज की सक्सेस। किसी पेड़ के नीचे की मिट्टी अपने गर्दन पर पीछे की तरफ से हल्का सा लगाकर और फिर कहीं के लिए भी प्रस्थान कर सकते हैं। यह छोटा सा प्रयोग हर प्रकार से आपके लिए कल्याण करने वाला होगा और पूरे दिन को आपके अकॉर्डिंग कर देगा, आपके लिए कर देगा। करिए ना, बिना विश्वास के करिए, बहुत फायदा होगा। चलिए बारी आ गई है अब जानने की आज के ब्रह्मास्त्र की।
बहुत स्वागत आप सबका है, देख रहे हैं ज्योतिष दिशा सत्य की राह। मैं हूं आपका AstroFriend Santosh Santoshi और आज हम ब्रह्मास्त्र में बताएंगे कि अगर कोई भी आपके सामने अपने मन की बात छुपाता है या छुपाती है तो यह आपके लिए अच्छे संकेत नहीं है। खास तौर पर टीनेजर लड़कियां निन्यानवे दशमलव नौ प्रतिशत हर बात अपनी माँ से छुपा लेती है और माँ वहम में होती है कि मेरी बेटी तो सब बताती है। माँ वहम में होती है कि मेरी बेटी तो सब बताती है, कुछ नहीं ऐसा है, वही बताती है जो वो बताना चाहती है। लॉजिक समझिएगा। तो आप बताती थी क्या अपनी माँ को? वो भी नहीं बताती थी, तो वो काहे बताएगी, उसे तो आपको समझना पड़ेगा। अब ये रहा आपकी स्क्रीन पर, नोट कर लीजिएगा। मन की बात समझने के लिए क्या करना है, एक चुटकी काला तिल में थोड़ा सा नमक मिला लीजिए, एक चुटकी बस, ये चुटकी कहते हैं। नमक भी एक चुटकी ले लीजिएगा, मिला करके किसी कागज पर रख लीजिए और अनामिका अंगुली जो है रिंग फिंगर उसको टच करके रहे और बस इतना करने के बाद कुछ देर के लिए टच कर लीजिए, ऐसे पड़ा रहे एक मिनट दो मिनट, जितना देर उतना प्रभाव। और इसके बाद इसे मोड़कर अपने पास जेब में रख लीजिए। अब ये कागज़ लेकर आप किसी के भी सामने जाएंगे तो सामने वाला जब तक अपनी पूरी बात आपसे बक नहीं डालेगा तब तक वो चैन से नहीं बैठेगा। मतलब यही सामान लेकर गए और तत्काल किसी के सामने जाएंगे वो सारी बातें कह देगा। बेटी पे आजमाइए, बेटा पे आजमाइए, पति पे आजमाइए, पिता पे आजमाइए, पत्नी पे आजमाइए, साली पे आजमाइए, साले पे आजमाइए, सरहज पे अपनाइए, सब पर आजमाइए और अपनाइए। रिजल्ट हंड्रेड परसेंट अश्योर्ड। दो शर्त है, सेम डे ही प्रभावी होगा। आज किया उसके बाद तुरंत जाइए अब इसको लेकर जिसके मन की बात जाननी है, ये बहुत बड़ी शर्त है। नंबर दो, जब आप ये प्रयोग कर रहे हो उसके कई हफ्ते महीने से पहले नॉनवेज छोड़े हों और पत्थर निकाले हों, फिंगर्स में एक भी स्टोन रहेगा, इंगेजमेंट रिंग भी रहेगा तो असर नहीं होगा, उसे भी निकाल दीजिए, फिंगर्स को खाली रखिएगा और फिर इस प्रयोग को करिए। जब सामने वाले के मन की बातों को समझ लें आप और अपने घर की तरफ आएँ या फिर काम हो जाए तो इस सामग्री को किसी भी पेड़ पौधे के नीचे डाल दीजिएगा। बस कभी भी किया जा सकता है, आज, कल, परसों, नरसों, सुबह, दोपहर, शाम, गोधूली वेला, रात, मध्यान्ह, चाहे जब करें, फायदा ही फायदा है। बहुत शुक्रिया, धन्यवाद आप सबकी इस प्यार के लिए। फिलहाल अभी कल और हम यहाँ पर मिलेंगे, उसके बाद कल ही हम रांची भी मिलेंगे। शुक्रिया, धन्यवाद। Keep smiling, take care, Shri Radhe, have a nice day. जय जय श्री कृष्णा। हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा।